Hello my dear students, welcome to our channel A2R classes. तो my dear students, आप लोग chemicalbonding पे वीडियो बनाने के लिए बहुत सारे कमेंट किए, बार-बार कमेंट किए कि सर आप बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं, आप बहुत ही यूनिक मेथड से पढ़ाते हैं, आप chemicalbonding को भी पढ़ा दीजिए, हम लोग को अच्छे से समझा दीजिए ताकि हम लोगों को एग्ज़ाम में दिक्कत ना हो। तो मैं आप लोगों के कमेंट और आप लोगों के रिक्वेस्ट के अकॉर्डिंग chemicalbonding पे वीडियो लेके आया हूँ। मुझे 110% उम्मीद है कि अगर आप इस वीडियो को देखेंगे, मैं यूनिक वीडियो बनाऊंगा, मैं यूनिक वीडियो बनाऊंगा। अगर आप इस वीडियो को देखेंगे, मुझे 110% उम्मीद है कि अगर आपको chemicalbonding का कुछ भी नॉलेज नहीं है तो बहुत कुछ नॉलेज मिलने वाले हैं, आप जीरो टू हीरो बन जाएंगे। तो चलिए फिर इधर उधर की बात ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमारे दिमाग में क्वेश्चन आता है कि केमिकल बॉन्ड क्या है, केमिकल बॉन्ड क्या है। आपके माइंड में भी क्वेश्चन आ रहा होगा कि sir what is chemical bond, chemical bond क्या है। तो देखिए यहाँ पर शब्द बॉन्ड है, बॉन्ड का मतलब होता है फोर्स, बॉन्ड का मतलब क्या होता है, फोर्स। तो केमिकल बॉन्ड क्या है, केमिकल बॉन्ड एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। केमिकल बॉन्ड एक तरह के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है जिसकी वजह से दो एलिमेंट्स या दो एटम्स या दो मॉलिक्यूल्स आपस में जुड़कर, आपस में मिलकर कंपाउंड बनाता है। उसको हम क्या बोलेंगे, केमिकल बॉन्ड कहेंगे। तो केमिकल बॉन्ड एक तरह के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है जिससे दो एटम्स या दो मॉलिक्यूल्स या दो एलिमेंट्स आपस में मिलकर, आपस में जुड़कर क्या करता है, नए कंपाउंड को बनाता है, यानी कि कंपाउंड का फॉर्मेशन करता है। ओके, जैसे कि NaCl जो बना है ये किसके वजह से बना है, केमिकल बॉन्ड की वजह से। MgCl2 जो बना है किसके वजह से, केमिकल बॉन्ड की वजह से। H2O जो बना है किसके वजह से, केमिकल बॉन्ड की वजह से। तो ये सब कंपाउंड किसके वजह से बना है, केमिकल बॉन्ड की वजह से। तो केमिकल बॉन्ड क्या है, एक तरह के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। केमिकल बॉन्ड एक तरह के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है जिससे दो एटम्स, दो एटम्स या दो मॉलिक्यूल्स आपस में या दो से ज्यादा भी क्या हो सकते हैं, एटम्स हो सकते हैं, मिल करके कंपाउंड को बनाता है, नए नए कंपाउंड बनाता है। ओके, न्यू कंपाउंड का फॉर्मेशन करता है। जैसे NaCl हुआ, MgCl2 हुआ, H2O हुआ, HCl हुआ। ये कैसे बना, केमिकल बॉन्ड की वजह से। तो इस वीडियो में देखेंगे हम लोग कि कैसे कंपाउंड बनता है। ये सब क्या है, ये सब कंपाउंड है, कैसे कंपाउंड बनता है। बहुत ही यूनिक वीडियो होने वाली है, मजा आ जाएगा कि MgCl2 कैसे बनता है, NaCl कैसे बनता है, H2O कैसे बनता है, मजा आ जाएगा। ठीक है, तो शुरू से लेकर एंड तक वीडियो को जरूर देखिएगा। तो केमिकल बॉन्ड जो होता है बेसिकली थ्री टाइप्स के होते हैं। कितने, तीन तरह के केमिकल बॉन्ड होते हैं।
Number one is ionic bond, इसका दूसरा नाम है electrovalent bond. Number two is covalent bond, number three is coordinate bond. तो हम लोगों को क्लास टेंथ में फर्स्ट और सेकंड को पढ़ना है, यानी कि Ionic Bond के बारे में पढ़ना है, या फिर बोल सकते हैं इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड, इसके बारे में पढ़ना है, और Covalent Bond के बारे में पढ़ना है। हम लोगों को Coordinate Bond के बारे में पढ़ना नहीं है, इसको पढ़ना है हायर क्लास में, ठीक है, हायर क्लास में इसके बारे पढ़ना है। तो अभी हम लोगों को पढ़ना है Ionic Bond के बारे और Covalent Bond के बारे। तो सबसे पहले जानते हैं कि Ionic Bond क्या है या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड क्या है। तो देखिए, Ionic Bond या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड ये मेटल और नॉन मेटल के बीच में होता है, यानी कि Ionic Bond या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड जो है ये हमेशा ही ऑलवेज मेटल और नॉन मेटल के बीच में होता है। जैसे यहाँ पर NaCl जो है, ये जो सोडियम क्लोराइड है, ये जो कंपाउंड है, इसमें Na जो है मेटल है और क्लोरीन क्या नॉन मेटल है। तो मेटल और नॉन मेटल में यहाँ पर जो बॉन्ड है, इस बॉन्ड को हम कहेंगे Ionic Bond. तो Ionic Bond हमेशा मेटल और नॉन मेटल के बीच में होता है। जैसे MgCl2, यहाँ पर Mg क्या है, मैग्नीशियम मेटल है, Cl chlorine non metal. तो मेटल और नॉन मेटल के बीच में कौन सा बॉन्ड होगा, Ionic Bond. और नॉन मेटल और नॉन मेटल के बीच में होता है Covalent Bond. जैसे H2O, hydrogen non metal, oxygen भी नॉन मेटल। तो नॉन मेटल नॉन मेटल के बीच में क्या होगा, Covalent Bond होगा। HCl, hydrogen chlorine दोनों ही नॉन मेटल है, नॉन मेटल नॉन मेटल के बीच में क्या होगा, Covalent Bond होगा। तो Ionic Bond किसके बीच में होगा, हमेशा ही मेटल और नॉन मेटल के बीच में होगा। एक मेटल होगा और दूसरा नॉन मेटल होगा। ये की पॉइंट है, Ionic Bond मेटल और नॉन मेटल के बीच में होगा। मेटल की टेंडेंसी क्या होती है, मेटल की टेंडेंसी होती है लूज इलेक्ट्रॉन। मेटल इलेक्ट्रॉन को छोड़ना चाहता है, मेटल इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, छोड़ते हैं। और नॉन मेटल की टेंडेंसी क्या होते हैं, एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन को हासिल करता है। तो मेटल इलेक्ट्रॉन को छोड़ना चाहता है तो कोई तो हासिल करने वाला भी हो, होना होगा ना। मेटल इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं, छोड़, छोड़ देते हैं। तो नॉन मेटल क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेंगे। नॉन मेटल कहता है कि मेटल इलेक्ट्रॉन को छोड़ देंगे, मैं उसे एक्सेप्ट कर लूंगा, मैं उसे एक्सेप्ट कर लूंगा। तो मेटल की टेंडेंसी लूज इलेक्ट्रॉन होते हैं और नॉन मेटल की टेंडेंसी क्या होता है, एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन होता है। मेटल के लास्ट सेल में यानी कि वैलेंस सेल में एक इलेक्ट्रॉन या दो इलेक्ट्रॉन या तीन इलेक्ट्रॉन हो सकता है। क्या बोला मैंने, मेटल के लास्ट सेल में या वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, एक, दो या फिर तीन। और नॉन मेटल के लास्ट सेल में चार इलेक्ट्रॉन हो सकता है, पांच हो सकता है, या फिर छह हो सकता है, या फिर सात, आठ भी हो सकता है। जैसे नियॉन के लास्ट सेल में आठ इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, आर्गन के लास्ट सेल में आठ इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो मेटल के लास्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं?
एक, दो या तीन। नॉन मेटल के चार, पाँच, छह या सात। ठीक है, मेटल क्या करता है? इलेक्ट्रॉन को लूज करता है, और नॉन मेटल क्या करता है? उस लूज इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेता है। तुम छोड़ोगे मैं ले लूंगा, तुम छोड़ोगे मैं ले लूंगा, तुम खोओगे मैं अपना लूंगा। समझ गए? ओके, तो यहां पर क्या होगा? Ionic Bond में मेटल जो है इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा और नॉन मेटल क्या करेगा? नॉन मेटल क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा। आ जाओ मेरे पास, ये बोलेगा आ जाओ मेरे पास, ये बोलेगा जाओ भागो मुझसे, मुझसे दूर चले जाओ। नॉन, नॉन मेटल बोलेगा आ जाओ मेरे पास, मेरे पास आओ, आओ मैं, ये, ये इसको भगाएगा, ये गले लगाएगा, नॉन मेटल गले लगाएगा। तो देखिए हम लोग को दो चीज समझना है, एक समझना है ड्यूप्लेट और एक समझना है ऑक्टेट। ये दो रूल है, ड्यूप्लेट रूल और ऑक्टेट रूल। तो देखिए दुनिया का ये दस्तूर है, कुदरत का ये कानून है कि हर चीज स्टेबल होना चाहता है। स्टेबल, हम लोग न्यूक्लियर फिजन में पढ़े हैं, अल्फा बीटा और गामा का इमिशन होता है। क्यों होता है? स्टेबल के लिए, स्टेबिलिटी हासिल करने के लिए, स्टेबिलिटी गेन करने के लिए। आप पढ़ रहे हैं, क्यों पढ़ रहे हैं? स्टेबल होने के लिए। आप चाहते हैं कि एक दिन में आ, क्या बन जाऊं, सक्सेस बन जाऊं और मुझे पढ़ना ना पड़े, मैं स्टेबल हो जाऊं। तो एटम भी चाहता है स्टेबल होना, इसीलिए कोई एटम क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को लूज कर देता है, और कोई एटम क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को गेन करता है, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है। तो मेटल की टेंडेंसी होता है इलेक्ट्रॉन को लूज करना और नॉन मेटल की टेंडेंसी होती है इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करना। मेटल इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा और नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा। तो ड्यूप्लेट रूल पहले समझते हैं। ड्यूप्लेट, देखिए हाइड्रोजन और हीलियम ये दो ऐसे एटम हैं जिसका एक ही सेल होता है। हाइड्रोजन का एक सेल होता है, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन होता है, ठीक है, और इसका एक सेल होगा, एटॉमिक नंबर वन है अगर, तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन भी एक होगा और प्रोटॉन भी एक होगा। प्रोटॉन के कुल तादाद को proton, total number of proton को क्या कहा जाता है, एटॉमिक नंबर। तो एटॉमिक नंबर एक है तो इसका मतलब प्रोटॉन एक है, प्रोटॉन एक है तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन भी क्या है, एक है। तो इसका एक ही सेल होगा और एक इलेक्ट्रॉन होगा। तो फर्स्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, आप लोग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पढ़ा होगा आप लोगों ने कि फर्स्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, दो के सेल में। एल सेल में कितना इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, एल सेल में होना चाहिए आठ। एम सेल में कितना, एम सेल में होना चाहिए के एल एम, एम सेल में भी आठ। आप लोगों ने पढ़ा होगा कि पहला सेल में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरा सेल में आठ इलेक्ट्रॉन, के एल एल सेल में आठ इलेक्ट्रॉन, एम सेल में आठ इलेक्ट्रॉन। ओके, तो हाइड्रोजन का एक ही सेल है तो इसमें दो इलेक्ट्रॉन चाहिए फर्स्ट सेल में, दो इलेक्ट्रॉन से ये खुश हो जाएगा, ठीक है। तो इसको और एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, लेकिन इसके पास और एक इलेक्ट्रॉन नहीं है। ओके, हीलियम की बात करते हैं, हीलियम का एटॉमिक नंबर होता है दो, तो इसका इसका भी एक सेल होगा और पहला सेल में इसका दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, दो इलेक्ट्रॉन इसको इसके पास है, तो इसको जितना इलेक्ट्रॉन चाहिए, पहला सेल में दो इलेक्ट्रॉन चाहिए तो इसके पास दो इलेक्ट्रॉन है, तो इसका मतलब ये क्या हुआ, ये स्टेबल हो गया। तो सबको ही क्या होना चाहिए, सब सभी एटम क्या चाहते हैं, स्टेबल होना। तो हीलियम स्टेबल हो गया, तो ये दो इलेक्ट्रॉन से ही खुश, क्योंकि पहला सेल में दो ही इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो ये दो इलेक्ट्रॉन से ही क्या हो गया, स्टेबल हो गया। इसको कहेंगे हम लोग ड्यूप्लेट। जब दो एटम से पहला सेल में दो इलेक्ट्रॉन होने से ही क्या हो जाता है, स्टेबल हो जाता है, इस रूल को हम कहेंगे ड्यूप्लेट, ठीक है। हाइड्रोजन का और एक इलेक्ट्रॉन चाहिए तो ये हाइड्रोजन से कंबाइन करेगा और इलेक्ट्रॉन का क्या होगा, शेयरिंग होगा, समझाएंगे सब चीज़, टेंशन मत लीजिए। इसके बाद यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन और आ जाएगा, तो ये भी क्या हो जाएगा, ये भी स्टेबल हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि पहला सेल में दो इलेक्ट्रॉन होने से स्टेबल हो जाता है, तो इसको हम कहेंगे ड्यूप्लेट। ड्यूप का मतलब होता है दो, समझ लीजिए, ठीक है। तो हाइड्रोजन और हीलियम इसका एक ही आ, क्या होगा, सेल होगा, और फर्स्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए, दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, दो इलेक्ट्रॉन से ये क्या हो जाएगा, खुश हो जाएगा, ये स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। तो जब दो इलेक्ट्रॉन से स्टेबल हो जाता है उसको हम कहेंगे क्या, ड्यूप्लेट। अब एल सेल में देखिए कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए, आठ, तो सभी एटम क्या चाहता है, स्टेबल होना। पहला एक सेल अगर हो तो दो इलेक्ट्रॉन से स्टेबल हो जाएगा, लेकिन अगर एक से ज्यादा सेल हो तो आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए स्टेबल होने के लिए। देखिए कितना, आठ, तो आठ का मतलब होता है ऑक्ट, ऑक्ट यानी ऑक्टेट रूल। ऑक्टेट रूल क्या कहता है कि हाइड्रोजन और हीलियम को छोड़ करके सभी एटम के लास्ट सेल में अगर आठ इलेक्ट्रॉन हो तो वो क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा। हाइड्रोजन और हीलियम इसके लास्ट एक ही सेल होगा, इस सेल, इसके सेल में क्या होगा, आ, एक, एक ही सेल होगा, इसके सेल में दो इलेक्ट्रॉन, आ, दो, दो इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो हाइड्रोजन और हीलियम को छोड़ करके जो एटम होंगे उसके वैलेंस सेल में यानी कि लास्ट सेल में अगर आठ इलेक्ट्रॉन हो जाए तो वो स्टेबल हो जाएगा, जिसको हम क्या कहेंगे, ऑक्टेट रूल कहेंगे। और दो इलेक्ट्रॉन पहला सेल में चाहिए, दो इलेक्ट्रॉन से जो स्टेबल हो जाता है उसको हम कहेंगे ड्यूप्लेट रूल, ठीक है। तो हाइड्रोजन और हीलियम दो इलेक्ट्रॉन से क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा, क्योंकि इसका एक ही वैलेंस, क्योंकि इसका एक ही सेल होता है, ठीक है। तो ऑक्टेट रूल समझ में आ गया। लास्ट सेल में अगर आठ इलेक्ट्रॉन हो वैलेंस सेल में तो वो क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा। तो सभी चीज स्टेबल होना चाहता है, एटम भी यहाँ पर स्टेबल होना चाहेगा, आप भी स्टेबल होना चाहता है, मैं भी स्टेबल होना चाहता हूँ, ठीक है। मैं भी चाहता हूँ कि सक्सेस हो जाऊँ, तो आप लोग लाइक कीजिएगा, ठीक है। तो फॉर्मेशन ऑफ NaCl, देखिए यहाँ पर NaCl जो है सोडियम।
और यहाँ पर है क्या है, क्लोरीन। तो सोडियम NaCl का मतलब सोडियम क्लोराइड। तो सोडियम क्लोराइड कैसे बना? तो देखिए सोडियम और क्लोरीन यहाँ पर क्या है, मिलके है, एक जगह चिपका हुआ है, जुड़ा हुआ है। तो देखिए सोडियम जो है ये क्या है, मेटल है। क्लोरीन जो क्या है, ये क्लोरीन जो है ये क्या है, ये नॉन मेटल है। तो सोडियम जो मेटल है इसका एटॉमिक नंबर कितना है, ग्यारह, आपको पता होना चाहिए। एटॉमिक नंबर कितना, ग्यारह यानी कि इलेवन है। तो इसका अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो पहला सेल में दो, दूसरा सेल में आठ, तीसरा सेल में वन। वैलेंस सेल, वैलेंस सेल में कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए, आठ। ये फर्स्ट, फर्स्ट सेल में दो ही चाहिए तो दो है, दूसरा में आठ चाहिए है आठ, लेकिन लास्ट सेल में भी कितना चाहिए, आठ। आठ है क्या, नहीं है, सात कम है। ये मेटल है तो ये इलेक्ट्रॉन को क्या करना चाहेगा, लूज करना चाहेगा, क्योंकि मेटल की टेंडेंसी क्या होती है, लूज इलेक्ट्रॉन। तो ये इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, तो ये लूज करेगा तो कोई तो एक्सेप्ट करने वाला भी होना चाहिए। तो क्लोरीन जो है ये नॉन मेटल है, इसका एटॉमिक नंबर सत्रह है। पहला सेल में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरा सेल में आठ, तीसरा में सात। इसके पास लास्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन है, सात। कितनी होने पर वो स्टेबल हो जाएगा, आठ। ऑक्टेट रूल क्या कहती है, आठ इलेक्ट्रॉन होने पर क्या होगा, स्टेबल हो जाएगा, हाइड्रोजन और हीलियम को छोड़ करके। आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए, एक कम है तो नॉन मेटल है ये। नॉन मेटल की टेंडेंसी क्या है, एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेंगे। तो ये मेटल जो है इसकी टेंडेंसी है लूज इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन को लूज करेंगे और इस इलेक्ट्रॉन को नॉन मेटल, ये जो क्लोरीन है इसको ये एक्सेप्ट कर लेंगे, यानी सात और one, seven plus one electron कितना हो जाएगा, एट इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। तो इसके लास्ट सेल में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। ये लूज करेगा तो इसके भी ये लूज करेगा तो इसके भी लास्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन होगा, आठ हो जाएगा। तो दोनों ही क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा। तो सोडियम जो मेटल है ये इलेक्ट्रॉन को लूज करता है और बन जाता है Na plus. जो इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा उसका चार्ज होगा प्लस, जो इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा उसका चार्ज क्या हो जाएगा, प्लस, और जो इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा यानी हासिल करेगा उसका चार्ज क्या हो जाएगा, माइनस। तो सोडियम इलेक्ट्रॉन को लूज करके बन जाता है Na plus. Chlorine उस इलेक्ट्रॉन को ये जो लूज किया, इस इलेक्ट्रॉन को सोडियम जो, इस इलेक्ट्रॉन को सोडियम जो लूज किया, उस इस इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, क्लोरीन ले लेता है। तो क्लोरीन एक्सेप्ट किया तो क्या बन गया, क्लोरीन माइनस बन गया। यानी जो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा वो बनेगा कैटायन, जो एटम इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा वो बनेगा क्या, कैटायन। तो ये हो गया कैटायन। आयन दो तरह के होते हैं, एक होता है एनायन, एक होता है कैटायन। और जो एक्सेप्ट करेगा वो बनेगा एनायन, तो ये हो गया एनायन। ठीक है, आयन क्या है, चार्ज वाले एटम को आयन कहेंगे हम लोग। जिस एटम का चार्ज होगा तो Na, sodium का यहाँ पर अभी देखिए चार्ज हो गया प्लस, तो ये हो गया आयन। क्लोरीन का भी क्या हो गया, चार्ज हो गया यहाँ पर देखिए माइनस, तो ये भी हो गया आयन। तो चार्ज वाले एटम को आयन कहेंगे। जिस आयन का चार्ज प्लस होगा उसको कैटायन, और जिस आयन का चार्ज माइनस होगा उसको कहेंगे एनायन। ठीक है, तो अब एक हो गया कैटायन, एक हो गया एनायन। ठीक है, तो ये Na plus और Cl minus. कैसे बना समझ में आ गया? Na क्या क्या, एक इलेक्ट्रॉन को लूज किया तो बन गया Na plus, Cl क्या क्या, एक इलेक्ट्रॉन जो इलेक्ट्रॉन Na loose किया उसको एक्सेप्ट कर लिया तो बन गया Cl minus. अब ये हो गया प्लस चार्ज, एक हो गया माइनस चार्ज, प्लस माइनस, तो प्लस माइनस चार्ज अलग, माने अलग अलग चार्ज हो गया, अनलाइक चार्ज हो गया, तो ये क्या करेगा, आपस में अट्रैक्ट करेगा। बहुत ही स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होंगे इनके बीच में, बहुत ही स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होंगे, और इसी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को हम कहते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। इसके बीच में जो force, strong force of attraction होंगे इसको कहेंगे इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। इसका नाम क्या देंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। इस इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से ये Na और Cl, Na plus और Cl minus आपस में चिपक जाएंगे। चिपक करके क्या बनाएंगे, बनाएंगे NaCl, आपस में जुड़ के क्या बनाएंगे, NaCl, जिसको हम कहते हैं सोडियम क्लोराइड। तो आप लोग देखें कि कैसे सोडियम क्लोराइड बनता है। आप लोगों, आप लोगों ने देखा कि फॉर्मेशन ऑफ NaCl कैसे होता है, NaCl का फॉर्मेशन कैसे होता है, आप लोगों ने समझ गया। तो सोडियम क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को लूज करता है, क्योंकि सोडियम मेटल है, उसकी टेंडेंसी है, मेटल की टेंडेंसी है लूज इलेक्ट्रॉन। और क्लोरीन क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेता है, क्योंकि क्लोरीन नॉन मेटल है तो वो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा। तो ये सोडियम इलेक्ट्रॉन लूज करने से Na plus बन गया, क्लोरीन इलेक्ट्रॉन को आ, गेन करने से, एक्सेप्ट करने से क्या बन गया, क्लोरीन माइनस बन गया। एक हो गया कैटायन, एक हो गया एनायन, तो अलग अलग चार्ज हो गया। इसके बीच में एक force, strong force of attraction होंगे, आ, जिसका नाम है क्या है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। और इसी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से ये क्या बनाता है, NaCl, यानी जुड़ जाता है आपस में और बन जाता है NaCl। तो इसके बीच में यानी NaCl के बीच में कौन सा फोर्स है, कौन सी फोर्स है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, यानी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है। यानी ये जो NaCl बना ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से बना, यानी कि इसके बीच में जो ये बॉन्ड है किसके वजह से है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से है। तो इसीलिए इसको हम कहेंगे इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड, यानी NaCl जो है ये इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड से बना है, क्योंकि ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से आपस में जुड़ा हुआ है। तो सर इसका दूसरा नाम Ionic Bond फिर क्यों है? Ionic Bond इसलिए है क्योंकि आयन है। देखिए एक है कैटायन, एक है एनायन, Na plus cation और Cl minus anion. तो कैटायन और एनायन के बीच में बॉन्ड होता, बॉन्ड है, इसलिए इसको हम कहेंगे ionic bond. Electrostatic, electrovalent bond क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, माने, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से यहाँ पर बॉन्ड है, इसलिए इसको इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड। Ionic Bond क्यों? क्योंकि यहाँ, यहाँ पर जो बॉन्ड है वो आयन, दो आयन के बीच में है, इसी वजह से इसको Ionic Bond कहेंगे, यानी आयन की वजह से है। ठीक है, तो आप लोगों को समझ में आ गया कि इसका नाम इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड क्यों है और इसका नाम Ionic Bond क्यों है। अब आप लोगों को ये समझना है कि डेफिनेशन ऑफ Ionic Bond या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड क्या होंगे। तो देखिए डेफिनेशन बुक्स में तो वैसे भी लिखा है, आप लोगों ने, आप लोग ने पढ़ा होगा शायद, अगर नहीं भी पढ़ा है तो आप लोग पढ़ लीजिएगा, मैं आप लोगों को फिर भी डेफिनेशन बोल देता हूँ। देखिए Ionic Bond या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड क्या है, तो वह बॉन्ड, वह बॉन्ड जिसमें एक एटम के वैलेंस सेल से, यानी लास्ट सेल से इलेक्ट्रॉन, एक एटम के वैलेंस सेल से इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होकर के दूसरे एटम के वैलेंस सेल में चला जाता है और एक नए कंपाउंड को बनाता है, उसे हम क्या कहेंगे, Ionic Bond या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड। फिर से बोल रहा हूँ, Ionic Bond या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड क्या है, डिफाइन कीजिए अगर ऐसा क्वेश्चन हो तो। वह बॉन्ड जिसमें एक एटम के वैलेंस सेल से इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होकर के दूसरे एटम के वैलेंस सेल में चला जाता है और एक नए कंपाउंड को बनाता है, उसे हम क्या कहेंगे, Ionic Bond या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड कहेंगे। ठीक है, तो अगर पूछा जाए किस एटम से इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होगा, किस एटम से किस एटम में जाएगा, तो जो मेटल है वो इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा और नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा, यानी कि मेटल से नॉन मेटल में इलेक्ट्रॉन जाएगा, यानी मेटल से इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होकर के नॉन मेटल में चला जाएगा, यानी कि मेटल के वैलेंस सेल से नॉन मेटल के वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होकर चला जाएगा। ठीक है, तो अब यहाँ पर देखिए जब Ionic Bond के जरिए कंपाउंड बनता है तो देखिए Na क्या करता है, ये मेटल जो है एक इलेक्ट्रॉन को लूज करता है और बन जाता है Na plus. तो जब इलेक्ट्रॉन को लूज करता है तो उसको तो हम कहेंगे ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन का मतलब क्या है, ऑक्सीडेशन का मतलब होता है oxidation is loss of electron, loss of electron. तो यहाँ पर देखिए सोडियम क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को लूज करता है और बनता है Na plus, यानी कि सोडियम इलेक्ट्रॉन को लूज करता है तो इसका मतलब क्या हुआ, सोडियम का ऑक्सीडेशन हुआ। ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है, ऑक्सीडेशन का मतलब होता है loss of electron, oxidation is loss of electron. अच्छा, क्लोरीन क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है, यानी क्लोरीन इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है, इलेक्ट्रॉन को गेन करता है। तो अगर इलेक्ट्रॉन गेन करता है तो उसको हम कहेंगे रिडक्शन। तो reduction is, reduction is gain of electron, gain of electron, यानी क्लोरीन का क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, क्लोरीन इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, गेन कर रहा है। समझ में आ रहा है, क्लोरीन इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, गेन कर रहा है, तो क्लोरीन का हो रहा है रिडक्शन, क्लोरीन का क्या हो रहा है, रिडक्शन, और सोडियम का क्या हो रहा है यहाँ पर, ऑक्सीडेशन। जो इलेक्ट्रॉन को लूज करता है उसका होता है ऑक्सीडेशन और जो इलेक्ट्रॉन को गेन करता है उसका होता है रिडक्शन।
ऑक्सीडेशन का मतलब लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, रिडक्शन का मतलब gain of, gain of electron, reduction is gain of electron. तो oxidation is loss of electron, reduction is gain of electron. Okay, यहाँ पर सोडियम का ऑक्सीडेशन हो रहा है और क्लोरीन का रिडक्शन होता है, क्योंकि सोडियम जो इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है तो इसलिए ऑक्सीडेशन हुआ, क्लोरीन इलेक्ट्रॉन को गेन करा इसलिए इसका क्या हुआ, रिडक्शन हुआ। शॉर्ट में हम ऐसे बोल सकते हैं O I L R I G, R I G. O I L का मतलब होता है oxidation is loss of electron, oxidation is loss of electron. ये फिर एग्जाम में लिख के नहीं आइएगा कि ऑक्सीडेशन क्या है, ओ I L है, नहीं, oxidation is loss of electron. Reduction क्या है, आर आई जी है, नहीं, reduction is gain of electron. ये लॉजिक है याद रखने का, ट्रिक है, ठीक है। तो इसका मतलब जब Ionic Bond, यानी जिसके बीच में Ionic Bond होता है या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड होता है, या जब Ionic Bond होता है, तो इसका मतलब Ionic Bond में या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड में, Ionic Bond में या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड में ऑक्सीडेशन होता है और रिडक्शन भी होता है। मेटल का ऑक्सीडेशन होता है और नॉन मेटल का रिडक्शन होता है। तो अगर ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों साथ साथ हो तो उसको हम लोग कहेंगे redox reaction. Redox reaction clear है क्या? ऑक्सीडेशन और रिडक्शन जब साथ साथ हो तो उसको हम क्या कहेंगे, रिडॉक्स रिएक्शन। क्या कहेंगे बोलिए, रिडॉक्स रिएक्शन। तो इसका मतलब ionic bond is an example of ionic bond और electrovalent bond is an example of redox reaction. तो इसका मतलब जब Ionic Bond होता है या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड होता है तो रिडॉक्स रिएक्शन होता है। रिडॉक्स रिएक्शन का मतलब ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों होता है। ऑक्सीडेशन और रिडक्शन को एक साथ हम क्या कहेंगे, रिडॉक्स रिएक्शन। तो जब ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों हो तो उसे हम क्या कहेंगे, रिडॉक्स रिएक्शन। अगर पूछा जाए किसका ऑक्सीडेशन होगा Ionic Bond में या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड में, तो मेटल का रिडक्शन, मेटल का ऑक्सीडेशन होगा। किसका रिडक्शन होगा, नॉन मेटल का रिडक्शन होगा। इलेक्ट्रॉन कौन लूज करेगा, मेटल करेगा। कौन एक्सेप्ट करेगा, नॉन मेटल करेगा। ठीक है, क्या इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है Ionic Bond में या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड में? हाँ, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होता है। इलेक्ट्रॉन किससे ट्रांसफर होता है, मेटल से होता है। कहां से होता है, मेटल के लास्ट सेल या वैलेंस सेल से होता है। कौन एक्सेप्ट करता है, नॉन मेटल करता है। कौन, क्या नॉन मेटल के फर्स्ट सेल में इलेक्ट्रॉन जाता है? नहीं, नॉन मेटल के लास्ट सेल में, वैलेंस सेल में, वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन जाता है, यानी कि वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन को लेता है नॉन मेटल। ओके, अच्छा, अब इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर थोड़ा दिखा देता हूं NaCl का। तो Na, इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, 11। लास्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, लास्ट सेल में एक इलेक्ट्रॉन। तो मैं ऐसे इसको दिखा देता हूं, ठीक है। अच्छा, क्लोरीन, क्लोरीन का लास्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन, सात, तो क्लोरीन इसको हम लोग डॉट से भी दिखा सकते हैं और क्रॉस से भी दिखा सकते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक सात। ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, यहाँ पर ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक है। तो ये बन जाएगा क्या, Na प्लस, ये क्या बन जाएगा, Na प्लस, और ये क्या बन जाएगा, Cl माइनस. इसके बीच में क्या होगा, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होगा, जिससे ये क्या हो जाए, ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा, ये बन जाएगा NaCl, क्या बन जाएगा, NaCl, सोडियम क्लोराइड. तो ये जो मैंने बनाया इसको बोलेंगे इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर, ठीक है, या इलेक्ट्रॉन डॉट डायग्राम। अब आ जाइए फॉर्मेशन ऑफ MgCl2। ये जो मैग्नीशियम क्लोराइड है ये भी एक क्या है, आयोनिक कंपाउंड है, ठीक है। तो फॉर्मेशन ऑफ MgCl2 देखते हैं। देखिए मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर है बारह, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा टू एट टू। देखिए यहाँ पर क्लोरीन का दो एटम है MgCl2, तो क्लोरीन क्लोरीन, इसका एटॉमिक नंबर कितना है सत्रह, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दो आठ सात, इसका भी होगा सत्रह ही, और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टू एट सेवन, ठीक है। तो मैग्नीशियम क्या है, मेटल है, ये क्या है, मेटल, और क्लोरीन क्या है, नॉन मेटल, नॉन मेटल, ठीक है। तो मेटल की टेंडेंसी क्या होता है, लूज इलेक्ट्रॉन, यानी मेटल क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, ये दो इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, और क्लोरीन क्या करेगा, ये नॉन मेटल है, ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा, इसकी टेंडेंसी है एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो ये दो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, लेकिन ये क्लोरीन कितना इलेक्ट्रॉन लेगा, सात है तो एक लेगा क्योंकि आठ चाहिए, और एक इलेक्ट्रॉन ये ले लेगा, ये वाले क्लोरीन, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा और एक इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा, ठीक है। तो इसका हो जाएगा आठ लास्ट सेल में, इसका भी हो जाएगा आठ, और ये दोनों को लूज कर देगा तो इसका भी लास्ट सेल में कितना बचेगा, आठ बचेगा। तो मैग्नीशियम और क्लोरीन ये क्या हो जाएगा, ये स्टेबल हो जाएगा। तो मैग्नीशियम क्या करेगा, दो इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा तो बन जाएगा Mg two plus. Chlorine क्या करेगा, दो एटम है क्लोरीन का, तो क्लोरीन क्या करेगा, दो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा, क्या बन जाएगा, क्लोरीन टू माइनस। आइए इसका फॉर्मेशन को मैं दिखा देता हूं आप लोगों के इलेक्ट्रॉन डॉट डायग्राम के जरिए। तो मैग्नीशियम इसके लास्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, दो, देखिए, ठीक है। तो एक यहाँ पर इलेक्ट्रॉन ले लेता हूँ, एक यहाँ पर। क्लोरीन का दो एटम होगा तो एक क्लोरीन इधर ले लेता हूँ और एक इधर, ठीक है। तो इसके लास्ट सेल में कितने होंगे, सात इलेक्ट्रॉन, चार हो गया, पांच हो गया, छह हो गया, सात हो गया, ठीक है। दो, चार, छह, और एक सात, एक इलेक्ट्रॉन इधर ट्रांसफर करेगा, एक इलेक्ट्रॉन इधर करेगा, ठीक है। इसके बाद ये Mg क्या बन जाएगा, टू प्लस बन जाएगा, ये क्लोरीन माइनस क्लोरीन माइनस। अब इसके बीच में क्या होगा, strong electrostatic force of attraction होगा, ठीक है, जिससे ये क्या बनेगा, ये बन जाएगा MgCl2 बन जाएगा, ठीक है, मैग्नीशियम क्लोराइड इस तरह से बन जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया जो, ये जो मैंने बनाया ये हो गया electron dot structure of MgCl2। इस तरह से क्या होता है, मैग्नीशियम क्लोराइड बनता है। तो formation of MgCl2 समझ में आ गया होगा। अब आ जाइए formation of MgO, magnesium oxide. तो मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर 12, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 282 हो जाएगा। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर 8, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 26 हो जाएगा। देखिए मैग्नीशियम मेटल है तो इसके टेंडेंसी क्या होगा, लूज इलेक्ट्रॉन। ये नॉन मेटल है, इसके टेंडेंसी क्या होगा, एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन। इसको 6 है, देखिए लास्ट सेल में, लास्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए, 8। यही ना ऑक्टेट रूल कहती है, लास्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, 8। क्या होने के लिए, स्टेबल होने के लिए। ये दो इलेक्ट्रॉन को लूज कर देगा और ये दो इलेक्ट्रॉन को ले लेगा ऑक्सीजन, तो इसका कितना हो जाएगा, 8, ठीक है। तो मैग्नीशियम 2 इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, क्या बन जाएगा, Mg plus two या टू प्लस। देखिए हम लोग टू प्लस भी लिख सकते हैं, प्लस टू भी लिख सकते हैं, ओके। और ऑक्सीजन उस दो इलेक्ट्रॉन को गेन कर लेगा, एक्सेप्ट कर लेगा, हासिल कर लेगा, और ये बन जाएगा माइनस टू, या फिर लिख सकता है टू माइनस। देखिए मैग्नीशियम का टू प्लस भी लिख सकते हैं या प्लस टू भी लिख सकते हैं, ठीक है, और टू माइनस भी लिख सकते हैं, माइनस टू भी लिख सकते हैं, इस तरह से भी हम लोग लिख सकते हैं। तो आइए इसको दिखा देते हैं आप लोगों को। ये है मैग्नीशियम, ठीक है ना। मैग्नीशियम का लास्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन, लास्ट सेल के इलेक्ट्रॉन को लेना है, ठीक है, लास्ट सेल में दो इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन के लास्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन, छह इलेक्ट्रॉन। तो ये है मान लिए ऑक्सीजन, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, पांच इलेक्ट्रॉन, छह इलेक्ट्रॉन, ठीक है। इसका एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तो ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, ट्रांसफर होगा, कंप्लीटली ट्रांसफर होगा, ठीक है। ये दो इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा और ये ऑक्सीजन जो है दो इलेक्ट्रॉन को गेन कर लेगा। तो Mg क्या बन जाएगा, Mg two plus या प्लस टू, ठीक है, टू प्लस भी लिख सकते हैं या प्लस टू लिख सकते हैं, और ऑक्सीजन टू माइनस या माइनस टू, ठीक है। तो इसके बीच में स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होंगे, ठीक है। उस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का नाम क्या है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ठीक है। और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से ये क्या बन जाएगा, एम जी ओ बन जाएगा, आपस में जुड़ जाएगा और एम जी ओ बन जाएगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाएगा। तो इस तरह से मैग्नीशियम ऑक्साइड क्या होता है, बनता है। अब हम लोग देखेंगे formation of lithium hydride. Formation of lithium hydride, इसको अच्छे से सुनिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लिथियम हाइड्राइड में कुछ नई बात होगी, ठीक है, तो इसको अच्छे से देखिए और सुनिए और समझिए। तो देखिए formation of lithium hydride, lithium का एटॉमिक नंबर होता है तीन, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2,1, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर है वन एंड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वन, यानी एक ही सेल होंगे और एक ही इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है। तो लिथियम जो है ये मेटल है, ये क्या है, मेटल है। तो मेटल की टेंडेंसी क्या होता है, मेटल के टेंडेंसी होता है लूज इलेक्ट्रॉन, और ये है नॉन मेटल। नॉन मेटल के टेंडेंसी क्या होता है, नॉन मेटल के टेंडेंसी होता है एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो यानी ये इलेक्ट्रॉन को क्या करेंगे, लूज करेंगे। तो सर ये लूज करेंगे तो इसका लास्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन होंगे, दो। तो सर लास्ट सेल में तो आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए ना। अच्छा ये इलेक्ट्रॉन इसको दे देंगे, मान लीजिए ये एक्सेप्ट करेंगे, तो इसका भी लास्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, एक और एक दो, इसका भी लास्ट सेल में दो इलेक्ट्रॉन होंगे। तो सर लास्ट, लास्ट सेल में तो आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए, तब ना स्टेबल होगा। इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा या एक्सेप्ट करेगा, क्यों, स्टेबल होने के लिए। तो लास्ट सेल में तो आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए स्टेबल होने के लिए, लास्ट में तो दो ही करके हो रहा है, इसका भी दो होगा, इसका भी दो हो जाएगा, एक और एक दो। तो सर हाँ समझ में आया सर, आपने बताया कि ड्यूप्लेट रूल भी बताया कि हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और हीलियम जो है इसका एक ही सेल होता है, और ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, two comma eight comma eight, K shell, L shell, M shell. पहला सेल में दो इलेक्ट्रॉन होने पर ही खुश। अगर हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन तो होता है और एक इलेक्ट्रॉन देने से ये क्या हो जाएगा, खुश हो जाएगा, ये स्टेबल हो जाएगा। तो हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन लेकर के स्टेबल हो जाता है। सर लिथियम, तो लिथियम के भी लास्ट सेल में दो इलेक्ट्रॉन, पहला सेल बचेगा, तो पहला सेल में कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए, दो ही इलेक्ट्रॉन, तो ये भी क्या हो जाएगा, ये भी स्टेबल हो जाएगा। यानी दोनों किसके कॉन्फ़िगरेशन अख्तियार कर लेगा, हीलियम के, यानी हीलियम के कॉन्फ़िगरेशन को हासिल कर लेगा दोनों। और हीलियम क्या है, स्टेबल है। हीलियम क्या है, स्टेबल है। हीलियम जो है एक नोबल गैस है, इनर्ट गैस है, ठीक है। पहला सेल में दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, दो इलेक्ट्रॉन है, इसलिए स्टेबल है। तो लिथियम और हाइड्रोजन दोनों ही हीलियम के कॉन्फ़िगरेशन को अख्तियार कर लेगा और माने हीलियम के कॉन्फ़िगरेशन को हासिल कर लेगा और क्या बन जाएगा, स्टेबल बन जाएगा और लिथियम हाइड्राइड बनाएगा, ठीक है। तो लिथियम का लास्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन, एक। आइए इसका डॉट डायग्राम देख लीजिए, एक इलेक्ट्रॉन। हाइड्रोजन का लास्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन।
हाइड्रोजन की टेंडेंसी क्या होगी? एक्सेप्ट इलेक्ट्रॉन, क्योंकि ये नॉन मेटल है, और लिथियम के लूज इलेक्ट्रॉन, तो ये इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे? लूज करेंगे, तो ये क्या बन जाएगा? एल आई प्लस बन जाएगा, एल आई प्लस बन जाएगा, और ये क्या बनेगा? एच माइनस बन जाएगा, ठीक है। तो इसके बीच में स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक होंगे, जिससे ये क्या बन जाएगा? एल आई एच बन जाएगा। तो इस तरह से लिथियम हाइड्राइड बनता है, और लिथियम हाइड्राइड जो है हीलियम के कॉन्फ़िगरेशन को क्या करता है? हासिल करता है, और ये ड्यूप्लेट रूल को फॉलो करता है, ठीक है। अगर पूछा जाए लिथियम हाइड्राइड ऑक्टेट को पूरा करता है, यानी ऑक्टेट रूल को फॉलो करता है या ड्यूप्लेट को, बोलिए क्या आंसर होगा? ऑक्टेट रूल को फॉलो करता है लिथियम हाइड्राइड या ड्यूप्लेट को? तो आंसर is duplet. याद रखिएगा, यही यूनिक बात है इसमें, यही इसकी खास बात है कि लिथियम हाइड्राइड जो है ये ड्यूप्लेट को पूरा करता है, यानी ड्यूप्लेट रूल को फॉलो करता है, हीलियम का कॉन्फ़िगरेशन, कॉन्फ़िगरेशन हासिल करता है। याद रहेंगे, ओके। और हीलियम क्या है? हीलियम एक आ, स्टेबल एटम है, नोबल गैस है वो, ठीक है। तो लिथियम हाइड्राइड हीलियम के कॉन्फ़िगरेशन अख्तियार करके ये भी स्टेबल हो जाता है। तो अब हम लोगों को जानना है कि आयोनिक कंपाउंड या इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड क्या है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि आयोनिक कंपाउंड क्या है, इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड क्या है। तो आयोनिक कंपाउंड या इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड क्या है? वह कंपाउंड जो आयोनिक बॉन्ड से, आयोनिक, Ionic bond से, Ionic bond से या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड से बना है, उन कंपाउंड्स को हम क्या कहेंगे? आयोनिक कंपाउंड कहेंगे। जो कंपाउंड Ionic Bond या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड से बना होता है उसको आयोनिक कंपाउंड या इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड कहेंगे। जैसे NaCl ionic bond से बना है, MgCl2 ionic bond से बना है, MgO ionic bond से बना है, NaBr यानी कि सोडियम ब्रोमाइड Ionic Bond से बना है, क्यूप्रिक ऑक्साइड Ionic Bond से बना है, लिथियम हाइड्राइड Ionic Bond से बना है, ठीक है। तो इन कंपाउंड्स को कहेंगे आयोनिक कंपाउंड। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए कि आयोनिक कंपाउंड के दो मिसाल दो, दो एग्जाम्पल दो, तो sodium chloride, MgCl2, MgO, NaBr, CuO, lithium hydride, बहुत सारे हैं, ठीक है ना, बहुत सारे, आप लोग कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए कि इनमें से कौन ड्यूप्लेट को फॉलो करता है, तो लिथियम हाइड्राइड, हीलियम का कॉन्फ़िगरेशन फॉलो करता है लिथियम हाइड्राइड, ऑक्टेट रूल को फॉलो नहीं करता है लिथियम हाइड्राइड। समझ में आया? इस तरह का क्वेश्चन आता है। अब एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि इनमें से कौन आयोनिक कंपाउंड है, HCl, H2O, M G O, H N O three, इनमें से कौन आयोनिक कंपाउंड है? तो राइट आंसर होगा एम जी ओ। क्यों? क्योंकि आयोनिक कंपाउंड में एक मेटल होगा और एक नॉन मेटल होगा। तो एम जी मैग्नीशियम मेटल है और ऑक्सीजन नॉन मेटल है, और यहाँ पर एच सी एल जो है ये hydrogen non metal, chlorine non metal, hydrogen non metal, oxygen non metal, hydrogen non metal, nitrogen non metal, oxygen non metal. तो इसका मतलब ये तीनों जो है ये आयोनिक कंपाउंड नहीं है। आयोनिक कंपाउंड कौन है? एम जी ओ। क्यों? क्योंकि ये मेटल है और ये नॉन मेटल है, नॉन मेटल। तो आयोनिक कंपाउंड हमेशा मेटल और नॉन मेटल के बीच में ही होता है। उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ रहा है। एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह का आता है, इनमें से कौन आयोनिक कंपाउंड है, इनमें से कौन कोवेलेंट कंपाउंड है। कोवेलेंट कंपाउंड को भी मैं बता देता हूँ कि कैसे आप पहचानेंगे कोवेलेंट कंपाउंड कौन है। तो कोवेलेंट कंपाउंड जो है, कोवेलेंट कंपाउंड जो कोवेलेंट बॉन्ड से बना है उसको कोवेलेंट कंपाउंड बोलेंगे। अभी तो कोवेलेंट बॉन्ड नहीं पढ़े हैं, लेकिन फिर भी बता देता हूँ, कोवेलेंट बॉन्ड से जो बना होगा उसको कोवेलेंट कंपाउंड कहेंगे, ठीक है। तो कोवेलेंट कंपाउंड के एग्जाम्पल हो जाएगा H N O three, H C L, H two O, N two, O two, ये कोवेलेंट कंपाउंड है। सर ये कोवेलेंट कंपाउंड है, इसको पहचानेंगे कैसे? तो कोवेलेंट कंपाउंड जो है ये non metal, metal plus non metal से बना होता है। दोनों ही नॉन मेटल होंगे, दोनों ही नॉन मेटल होंगे। आयोनिक कंपाउंड में एक मेटल होंगे और एक नॉन मेटल होंगे, और कोवेलेंट कंपाउंड में, कोवेलेंट कंपाउंड में दोनों ही नॉन मेटल होंगे, non metal plus non metal हमेशा ही। जैसे हाइड्रोजन नॉन मेटल है, नाइट्रोजन नॉन मेटल है, ऑक्सीजन नॉन मेटल है, हाइड्रोजन नॉन मेटल है, ऑक्सीजन नॉन मेटल है, oxygen oxygen non metal. H C L में हाइड्रोजन और क्लोरीन दोनों ही non metal, nitrogen non metal. तो नॉन मेटल के बीच में जो बॉन्ड होगा वो बॉन्ड होगा कोवेलेंट बॉन्ड, और उस कंपाउंड को कहेंगे हम लोग कोवेलेंट कंपाउंड। और मेटल और नॉन मेटल के बीच में जो बॉन्ड होगा उस बॉन्ड, वो, वो बॉन्ड होगा Ionic Bond, उस बॉन्ड को Ionic Bond कहेंगे हम लोग। तो नॉन मेटल नॉन मेटल से कोवेलेंट कंपाउंड बनेगा और मेटल और नॉन मेटल से आयोनिक या इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड बनेगा। अब आइए जानते हैं कि आयोनिक कंपाउंड या इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड बनने के क्या कंडीशन है। Condition for formation of ionic compound. तो देखिए कंडीशन क्या है, metal should have low ionization potential. Metal के आयोनाइजेशन एनर्जी या आयोनाइजेशन पोटेंशियल लो होना चाहिए।
ठीक है, यानी मेटल की टेंडेंसी क्या होंगे, लूज इलेक्ट्रॉन होंगे। ठीक है, यानी लो आयोनाइजेशन पोटेंशियल होनी चाहिए। ठीक है, ये कंडीशन है, metal should have low ionization potential. आप लोगों ने पढ़ा होगा आयोनाइजेशन पोटेंशियल क्या है, पीरियोडिक टेबल में मैंने आयोनाइजेशन, आयोनाइजेशन एनर्जी अच्छे से समझाया है, आप लोग जानते हैं। ठीक है, अच्छा, दूसरी condition, non metal, uh, should have high electron affinity. Non metal के इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो है वो हाई होनी चाहिए। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का मतलब इलेक्ट्रॉन, आ, की चाहत, इलेक्ट्रॉन हासिल करने की चाहत बोले, बोल सकते हैं, या इलेक्ट्रॉन की चाहत, जो इलेक्ट्रॉन पाके खुश हो जाए उसको बोलेंगे इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। तो नॉन मेटल क्या होंगे, उसके इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या, नॉन मेटल के इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होना चाहिए, बहुत ही ज्यादा होना चाहिए। Non metal should have high electron affinity. तीसरी कंडीशन क्या है, तीसरी कंडीशन ये है कि एटम्स के इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस बहुत ज्यादा होना चाहिए, तभी क्या बनेंगे, आयनिक कंपाउंड बनेंगे। पहली, आ, कंडीशन ये है कि, आ, मेटल के आयोनाइजेशन पोटेंशियल लो होना चाहिए, बहुत कम होना चाहिए। दूसरे कंडीशन ये है कि मेटल जो है, सॉरी नॉन मेटल जो है उसके इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बहुत ज़्यादा होना चाहिए। और तीसरी कंडीशन ये है कि, आ, एटम के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस यानी फर्क बहुत ज़्यादा होना चाहिए। ये है condition for formation of ionic compound. अब आइए प्रॉपर्टीज ऑफ आयोनिक कंपाउंड और इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड। इसको हम लोग को जानना जरूरी है कि आयोनिक कंपाउंड की क्या प्रॉपर्टीज है, क्या खासियत है, या इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड की क्या प्रॉपर्टीज है, क्या खासियत है। यहां से क्वेश्चन आता ही है, इनको आप लोगों को अच्छे से जानना है। तो देखिए, ionic compounds have very strong electrostatic force of attraction. Ionic compound का जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है बहुत ही ज्यादा होता है। ठीक है, ये, ये क्या होंगे, ये आयोनिक कंपाउंड की एक प्रॉपर्टी हो जाएंगे। ठीक है, इसी वजह से, इसी strong electrostatic force of attraction की वजह से सभी प्रॉपर्टी आयोनिक कंपाउंड के हैं, यानी कि इनके ही वजह से बाकी प्रॉपर्टीज है। ठीक है, तो आयोनिक कंपाउंड के मेन जो प्रॉपर्टी क्या है वो है कि ionic compounds have very strong electrostatic force of attraction, यानी आयोनिक कंपाउंड के जो है electrostatic, electrostatic force of attraction बहुत ही ज्यादा है, और इसी प्रॉपर्टीज की वजह से बाकी प्रॉपर्टीज आयोनिक कंपाउंड के हैं। इसी वजह से इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा होने की वजह से आयोनिक कंपाउंड जो है सॉलिड स्टेट में मिलते हैं। तो ionic compound generally solid state में पाया जाता है, किसकी वजह से?
Strong electrostatic force of attraction की वजह से। इसी वजह से आयोनिक कंपाउंड के जो मेल्टिंग पॉइंट है और बॉइलिंग पॉइंट है बहुत ज्यादा होता है। High melting point and high boiling point किसकी वजह से? Strong electrostatic force of attraction की वजह से। ओके, अच्छा, आयोनिक कंपाउंड जो है वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकता है, लेकिन शर्त क्या है, कंडीशन क्या है कि मोल्टन स्टेट में होना पड़ेगा आयोनिक कंपाउंड। जैसे NaCl अगर ले हम लोग, इससे बिजली गुजर सकती है, इससे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो सकता है, इलेक्ट्रिसिटी को ये इलेक्ट्रिसिटी को ये कंडक्ट कर सकते हैं, कंडक्ट कर सकते हैं, माने इलेक्ट्रिसिटी इससे गुजर सकते हैं, लेकिन शर्त है ये मोल्टन होना पड़ेगा। मोल्टन माने पिघला हुआ या फिर एक्वस स्टेट में होना होगा। एक्वस का मतलब पानी, इसमें पानी होना होगा, NaCl में पानी में मिला हुआ होना चाहिए, घुला हुआ होना चाहिए। समझ गए? तो जो आयनिक कंपाउंड है वो क्या कर सकता है, इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकता है। Conduct ionic compounds can conduct electricity in molten state और aqueous state but not in solid state. Solid state से करंट पास नहीं होगा, सॉलिड स्टेट से बिजली नहीं गुजरेगी आयनिक कंपाउंड के। अगर NaCl का सॉलिड स्टेट ले तो इससे बिजली नहीं गुजरेगी, लेकिन अगर मोल्टन या एक्वस स्टेट ले, पानी मिला दे या पिघला दे तो उससे बिजली गुजरेगी। अब सवाल है क्यों सॉलिड स्टेट से क्यों नहीं गुजरेंगे? NaCl का सॉलिड स्टेट से क्यों नहीं गुजरेंगे? पानी मिला देने से क्यों गुजरेंगे? या मोल्टन हाथ में लेके आएंगे, मोल्टन स्टेट में लेके आएंगे तो क्यों गुजरेंगे? क्यों इलेक्ट्रिसिटी पास होंगे मोल्टन स्टेट से, सॉलिड से क्यों नहीं होंगे? तो सभी आयनिक कंपाउंड के सॉलिड स्टेट से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होंगे, लेकिन मोल्टन स्टेट से या एक्वस स्टेट से पास होंगे। इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकता है मोल्टन स्टेट आयनिक कंपाउंड के या एक्वस स्टेट। तो सॉलिड क्यों नहीं कर सकता है? तो देखिए, वायर से जो इलेक्ट्रॉन यानी मेटल के वायर से जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होता है या इलेक्ट्रिसिटी पास होता है, करंट पास होता है, किसकी वजह से? इलेक्ट्रॉन की वजह से। तो करंट जो है गुजर सकता है या करंट कंडक्ट कर कंडक्ट हो सकता है या करंट पास हो सकता है दो चीज की वजह से, एक तो इलेक्ट्रॉन की वजह से, दूसरा आयंस की वजह से। आयन होने से भी क्या होगा, करंट पास होंगे, और इलेक्ट्रॉन होने से भी करंट पास होंगे, आयंस होने से भी करंट पास होंगे। यानी करंट को पास कराने के लिए, करंट को कंडक्ट कराने के लिए दो चीज होनी चाहिए, एक तो इलेक्ट्रॉन यानी करंट जो पास होंगे दो चीज से हो सकती है, इलेक्ट्रॉन से हो सकती है और आयन से हो सकती है। तो वायर में इलेक्ट्रॉन होता है, वायर में जो मेटल के जो वायर होता है उसमें बहुत सारे इलेक्ट्रॉन होते हैं और वो फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो इलेक्ट्रॉन फ्री होता है तभी वायर से क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होता है, यानी इलेक्ट्रिसिटी को वो यानी करंट को वो पास करा सकता है। अगर इलेक्ट्रॉन फ्री ना होते तो पास करा नहीं सकते, अगर इलेक्ट्रॉन फ्री ना हो तो पास पास करा, इलेक्ट्रॉन अगर फ्री ना हो तो करंट को पास नहीं कर सकता है वायर।
वायर करंट को इसलिए पास करता है क्योंकि उसमें इलेक्ट्रॉन फ्री होते हैं, फ्री चाहिए, ठीक है। इस पेन से क्यों नहीं करंट पास होते हैं? क्योंकि इसमें जो इलेक्ट्रॉन है वो फ्री नहीं है, फ्री होगा तो पास हो जाएगा इससे भी करंट, ठीक है। तो इसमें तो फ्री है ही नहीं तो कैसे पास होगा, ठीक है ना। वायर से क्यों पास होता है? उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन होता है, इसी वजह से पास होता है, ठीक है। तो फ्री होना पड़ेगा ताकि मूव कर सके इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन मूव होगा तभी तो करंट पास होगा, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को बोला कि करंट पास दो चीजों से हो सकता है, इलेक्ट्रॉन से और आयन से। तो इलेक्ट्रॉन फ्री होगा तभी करंट पास होगा, उसी तरह से आयन से भी करंट पास होगा, आयन के जरिए से भी पास होगा, लेकिन आयंस को भी क्या होना पड़ेगा, फ्री होना पड़ेगा। तो सॉलिड NaCl में जो है आयन फ्री नहीं होते हैं, आयंस फ्री नहीं होते, इसलिए सॉलिड NaCl से या सॉलिड आयनिक कंपाउंड से करंट का पास नहीं होता है। लेकिन जब मॉल्टन स्टेट में होता है या एक्वस स्टेट में होता है, आयंस फ्री हो जाते हैं, तो फ्री होंगे तो आयंस क्या करेंगे, मूव कर सकेंगे, इसलिए पास होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन देख लीजिए, why solid NaCl, solid NaCl या सॉलिड MgCl2, solid, आ, कोई भी सॉलिड, आ, आयोनिक कंपाउंड दे सकता है, ठीक है। Why solid NaCl does not conduct electricity but molten और एक्वस NaCl conducts electricity. कहता यह है कि सॉलिड NaCl से बिजली नहीं गुजरती है, यानी सॉलिड NaCl electricity को कंडक्ट नहीं कर सकता है, लेकिन मॉल्टन और एक्वस NaCl जो है इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर सकता है। क्यों? तो देखिए सॉलिड NaCl has ions, देखिए इसमें क्या है, आयंस होता है, Na plus Cl minus, तो solid NaCl has ions but ions are not free. Ions तो होते हैं, आयंस होना बड़ी बात नहीं है, आयंस को फ्री होना भी बड़ी बात है। आयंस होना, होने से सिर्फ करंट पास नहीं होगा, आयंस को फ्री भी होना पड़ेगा, आयंस को फ्री भी होना पड़ेगा, तभी करंट क्या होगा, पास होगा। तो सॉलिड NaCl में तो आयंस है लेकिन आयंस फ्री नहीं है। सॉलिड NaCl has ions, ions तो है, उसके पास आयंस है, but ions are not free to move due to, क्यों नहीं, आ, क्यों नहीं मूव कर सकते आयंस? ड्यू टू, आ, या फिर फ्री क्यों नहीं है मूव करने के लिए? इसलिए क्योंकि देखिए due to strong electrostatic force of attraction, बहुत ही ज्यादा आ, क्या होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, जिसकी वजह से NaCl के जो आयंस है वो चिपके रहता है। तो चिपके रहने से क्या फ्री होगा? नहीं होगा। तो फ्री होंगे आयंस तभी तो क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होगा। तो सॉलिड NaCl has ions, ions तो है उसके पास, but ions are not free to move.
फ्री नहीं है मूव करने के लिए। किसकी वजह से? Due to strong electrostatic force of attraction, electrostatic force of attraction की वजह से, ठीक है। But in molten NaCl, molten NaCl जो पिघला हुआ पिघला हुआ NaCl है, उसमें क्या होता है? Ions are free, ions free होता है। क्या करने के लिए? To move. जब आयंस फ्री हो जाए मूव करने के लिए, उससे क्या होंगे? इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होंगे, तो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट्स। समझ में आ गया? तो अगर आपका क्वेश्चन है कि सॉलिड NaCl से क्या करंट कंडक्ट कर सकता है, करंट पास हो सकता है? नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि सॉलिड NaCl में तो सॉलिड NaCl में आयंस होते हैं, लेकिन आयंस आयंस होते हैं लेकिन आयंस फ्री नहीं हुए हैं हरकत करने के लिए, मूव करने के लिए। तो अगर आपका क्वेश्चन आए कि क्या सॉलिड NaCl से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो सकता है, इलेक्ट्रिसिटी पास हो सकता है, करंट पास हो सकता है, तो आंसर is no, नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि सॉलिड NaCl में आयंस फ्री नहीं होते हैं मूव करने के लिए, यानी कि हरकत करने के लिए। इसी वजह से उससे इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होता, यानी कि करंट पास नहीं होता, इलेक्ट्रिसिटी वो, वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कर सकता है। क्या एक्वस कर सकता है या मोल्टन कर सकता है? हाँ कर सकता है। क्यों? क्योंकि उसमें आयंस फ्री होते हैं मूव करने के लिए, इसी वजह से उससे पास होता है। तो आयंस के वजह से करंट का बहाव होता है, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो सकता है आयंस की वजह से, लेकिन आयंस को क्या होना पड़ेगा? फ्री होना पड़ेगा। जैसे इलेक्ट्रॉन की वजह से होता है करंट का बहाव, इलेक्ट्रॉन फ्री है तभी होता है, वैसे आयंस को भी फ्री होना पड़ेगा, ठीक है। तो एक्वस NaCl से क्या होता है? बिजली का बहाव होता है, करंट का बहाव होता है। तो एक्वस NaCl का मतलब कि NaCl जो है उसमें पानी भी होगा, यानी NaCl in water, NaCl in water, NaCl water में है, वाटर में होंगे, ठीक है। तो वाटर क्या करता है? एक्वस NaCl से बिजली का बहाव होता है, करंट कंडक्ट हो सकता है। क्यों? क्योंकि वाटर जो है, water weakens weakens force of attraction, जो है strong electrostatic force of attraction होता है ना, उसको वाटर क्या करता है? कमजोर करता है, तोड़ देता है उसको, between Na plus and Cl minus. जो Na plus और Cl minus के बीच में, जैसे NaCl का अगर हम लोग अगर ये अगर कंपाउंड लेंगे, आयोनिक कंपाउंड, तो इसको अगर पानी में मिलाएंगे तो इसके जो आयंस है इसके बीच में जो स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है इसको वीक कर देता, कमजोर कर देता। कौन? Water. Water weakens force of attraction between Na plus and Cl minus, इसको कमजोर करता है, जिससे आयंस क्या हो जाता है? फ्री हो जाता है। इसके फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को अगर वीक कर दे तो ये क्या हो जाएंगे? आयंस फ्री हो जाएंगे, दूर दूर हो जाएंगे। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब इससे करंट पास हो जाएगा। तो इसलिए एक्वस NaCl से क्या हो सकते हैं? बिजली कंडक्ट हो सकता है, या मोल्टन स्टेट में, स्टेट में भी एक्वस NaCl से और या फिर मोल्टन NaCl से क्या हो सकता है? बिजली यानी कि इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो सकता है, यानी करंट का करंट पास हो सकता है, यानी कि बिजली का बहाव हो सकता है। तो वाटर जो है आयनिक कंपाउंड के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को क्या करता है? वीक करता है। वाटर के इस खासियत को जिसके वजह से वीक करता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स को आयोनिक कंपाउंड के, इस खासियत को हम कहेंगे डाई इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी ऑफ वाटर। तो वाटर की एक डाई इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी है जिसकी वजह से वाटर जो है आयोनिक कंपाउंड के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को क्या करता है, कमजोर कर देता है, ठीक है, जिससे आयंस फ्री हो जाता है क्या करने के लिए, मूव करने के लिए, और जब उससे बिजली पास कराया जाता है तो वो बिजली को पास आसानी से करा देता है, ठीक है। अच्छा, अब अगले वाले प्रॉपर्टीज देखिए आयोनिक कंपाउंड के, soluble in water. Ionic compound जो है पानी में सॉल्युबल है, वाटर में, ठीक है, जनरली वाटर में वो सॉल्युबल है, लेकिन किसी किसी चीज में वो इनसॉल्युबल है। किसमें? Insoluble in in insoluble in organic solvent. Insoluble का मतलब जिसमें सॉल्युबल नहीं होंगे, सॉल्युबल का मतलब हल पजीर उर्दू में बोलता है उसको, ठीक है। तो इनसॉल्युबल माना हल पजीर नहीं होगा, गैर हल पजीर, ठीक है। तो insoluble in organic solvent, organic solvent में वो, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में आयोनिक कंपाउंड जो है इनसॉल्युबल है, जैसे सी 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 एल फोर यानी कि कार्बन टेट्राक्लोराइड, सी एस टू यानी कि carbon disulphide sulphide, C six H six benzene, C six H five C H three toluene, alcohol, ये ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है, इसमें आयोनिक कंपाउंड जो है इनसॉल्युबल है। वाटर में सॉल्युबल है कि नहीं? सॉल्युबल है। तो फिर से एक बार आयोनिक कंपाउंड के प्रॉपर्टीज बता देता हूँ। आयोनिक कंपाउंड के जो मेन प्रॉपर्टी है उसके बीच में, आयोनिक कंपाउंड के जो मेन प्रॉपर्टी है वो है आयोनिक कंपाउंड में strong electrostatic force of attraction होता है। दूसरी क्या कि आयोनिक कंपाउंड सॉलिड स्टेट में होता है जनरली। तीसरी क्या कि उसके मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होते हैं। क्यों होता है? स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से। आयोनिक कंपाउंड के मोल्टन स्टेट या एक्वस स्टेट से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो सकते हैं, सॉलिड से हो सकता है, नहीं हो सकता, क्यों नहीं हो सकता मैंने बता दिया, ठीक है। अच्छा, सॉल्युबल वाटर में सॉल्युबल है आयोनिक कंपाउंड? हाँ है। Soluble in water, ionic compounds are soluble in water. Ionic compounds are insoluble in organic solvent like C C L four, carbon tetrachloride, याद रखिएगा इसका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, C C C L four, carbon disulphide, benzene, toluene. अब आ जाइए Covalent Bond में। तो देखिए Covalent Bond क्या है, वह बॉन्ड जिसमें दो या दो से ज्यादा एटम आपस में इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग करके जुड़कर नए कंपाउंड को बनाता है, और ये बॉन्ड हमेशा नॉन मेटल और नॉन मेटल के बीच में होता है। तो मेटल और नॉन मेटल के बीच जो बॉन्ड होंगे उसको बोलेंगे Ionic Bond, और नॉन मेटल और नॉन मेटल के बीच में जो बॉन्ड होंगे उसको बोलेंगे Covalent Bond, ठीक है। इसके डेफिनेशन मैंने आपको बोला प्रॉपर कि अब स्क्रीन पे भी देख सकते हैं आप, अपने बुक में भी देख सकते हैं, ठीक है। वह बॉन्ड जिसमें दो या दो से ज्यादा एटम का इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग होता है और नए कंपाउंड को बनाते हैं, ठीक है, उसे हम क्या कहेंगे, Covalent Bond कहेंगे, ठीक है। और ये Covalent Bond जो है हमेशा नॉन मेटल और नॉन मेटल के बीच में होता है, ठीक है। जैसे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन एक क्या है, नॉन मेटल है। हाइड्रोजन का दो एटम यहाँ पर है, हाइड्रोजन H2 है, हाइड्रोजन का दो एटम है, तो हाइड्रोजन और ये भी क्या है, ये भी हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन के लास्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन होगा, एक इलेक्ट्रॉन होगा। इसके भी लास्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन होगा, एक सेल, एक इलेक्ट्रॉन होगा। तो हाइड्रोजन के कितने सेल बनेंगे, एक सेल, क्योंकि एक, एक ही इलेक्ट्रॉन है तो एक ही सेल होंगे। एक सेल में कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए, यानी कि फर्स्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए, दो, तो ये लेंगे दो इलेक्ट्रॉन। इसको भी कितना चाहिए, दो, ये लेंगे दो इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर इसका इलेक्ट्रॉन इसको देता है और इसका इलेक्ट्रॉन ये लेता है, यानी कि इसका भी अब दो इलेक्ट्रॉन हो गया, इस हाइड्रोजन का भी और इस हाइड्रोजन का भी दो इलेक्ट्रॉन हो गया। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, एक एक इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग हो रहा है, एक इलेक्ट्रॉन ये इसको दे रहा है, एक इसको दे रहा है। तो Covalent Bond में इलेक्ट्रॉन का क्या हो रहा है, शेयरिंग हो रहा है। तुम ये बोलता है तुम मेरा इलेक्ट्रॉन को ले लो, ये बोलता है मेरा इलेक्ट्रॉन को तुम ले लो, और ये बोलता है तुम मेरा इलेक्ट्रॉन को ले लो। तो इस तरह से दोनों स्टेबल हो जाता है, ठीक है। अच्छा देखिए यहाँ पर आपको और भी अच्छे से समझ में आएगा। यह हाइड्रोजन है, यह हाइड्रोजन है, ठीक है। देखिए ध्यान से, मैं हाइड्रोजन का सेल बनाया और ये वाला हाइड्रोजन का भी सेल बनाया, ठीक है। अब यहाँ पर इसके कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन इसको देगा नहीं, ये भी यूज करेगा, ये भी यूज करेगा, और इसका भी कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक। ये इलेक्ट्रॉन भी इसको देगा नहीं कंप्लीटली तौर पर, इसको देगा नहीं, ये भी यूज करेगा, इसको भी देगा, ये भी यूज करेगा, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन ऐसे करके चक्कर लगाएगा, इधर से होता हुआ फिर अपने एटम के सेल में चला जाएगा। ये इलेक्ट्रॉन भी ऐसे चक्कर लगाएगा, चक्कर लगाते हुए इस, इस हाइड्रोजन के एटम के सेल में आएगा, फिर अपने हाइड्रोजन के सेल में आएगा। इस तरह से ये दोनों इलेक्ट्रॉन जो है चक्कर लगाता है और ये दोनों हाइड्रोजन जो है आपस में जुड़ के रहता है और बनाता है H2, ठीक है। क्या बनाता है, H2। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग हो रहा है। ये इलेक्ट्रॉन इसमें भी जा रहा है और ये इलेक्ट्रॉन इसमें भी जा रहा है, यानी इस इलेक्ट्रॉन को ये भी यूज कर रहा है और इस इलेक्ट्रॉन को ये भी यूज कर रहा है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग हो रहा है। तो Covalent Bond में इलेक्ट्रॉन का क्या हो रहा है, शेयरिंग होता है। उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो इस तरह से क्या बनता है, H2 बनता है। इसी तरह से ऑक्सीजन को समझिए, O2। तो देखिए ऑक्सीजन का दो एटम है तो O प्लस O, ठीक है। तो ऑक्सीजन का लास्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन, इसका एटॉमिक नंबर होता है आठ, तो पहला सेल में इसका हो जाएगा दो, दूसरा में छः, लास्ट सेल में छः इलेक्ट्रॉन, एक दो आ, तीन, चार, पाँच, छः, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। देखिए छः इलेक्ट्रॉन हुआ इसका, कितना इलेक्ट्रॉन? छः इलेक्ट्रॉन। कितना चाहिए? दो, तो ये दो इलेक्ट्रॉन लेगा। इसको भी दो चाहिए, ये वाला ऑक्सीजन को, ऐसे ये भी दो लेगा। इस तरह से इसका भी आठ हो गया, ये वाला ऑक्सीजन का भी, और इसका भी आठ हो गया। ठीक है, यानी कि यहाँ पर दो जोड़ा इलेक्ट्रॉन का क्या हो रहा है? शेयरिंग हो रहा है, और यहाँ पर एक जोड़ा इलेक्ट्रॉन का क्या हो रहा है? शेयरिंग हो रहा है। ठीक है, तो जब एक one pair, one pair electron का शेयरिंग हो तो उसको बोलेंगे सिंगल Covalent Bond. ठीक है, जब टू पेयर इलेक्ट्रॉन का, टू पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन का क्या हो, शेयरिंग हो, तो उसको कहेंगे डबल Covalent Bond. समझ में आ गया? सिंगल Covalent Bond का मतलब क्या हुआ? सिंगल Covalent Bond का मतलब क्या होता है कि वन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन का क्या होगा, शेयरिंग होगा। और डबल Covalent Bond का मतलब वह Covalent Bond जिसमें आ, दो पेयर इलेक्ट्रॉन का क्या होगा, शेयरिंग होगा, यानी कि चार इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग। एक जो इलेक्ट्रॉन के अगर शेयरिंग हो तो उसको बोलेंगे सिंगल Covalent Bond. अब आ जाइए नाइट्रोजन का फॉर्मेशन देख लेते हैं। तो ये है नाइट्रोजन, ये है नाइट्रोजन। पहला सेल में दो होगा, दूसरा सेल में पाँच, दो और पाँच सात। तो लास्ट सेल का इलेक्ट्रॉन को दिखाना है, तो एक, हम्म, दो, तीन, चार, पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो देखिए नाइट्रोजन के लास्ट सेल में और पाँच इलेक्ट्रॉन है, कितना चाहिए? तीन, तो इसका तीन ये लेगा, और इसको भी चाहिए कितना? तीन, तो इसका तीन ये लेगा। यानी यहाँ पर अच्छा नहीं बना है, यहाँ पर बना के दिखाता हूँ। देखिए एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, एक, दो, तीन, ठीक है, एक, दो, तीन, एक, दो, ये हो गया आठ इसका, ये हो गया आठ। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर तीन जोड़ा इलेक्ट्रॉन के क्या हो रहा है, शेयरिंग हो रहा है। तो जब तीन जोड़ा यानी थ्री पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन के शेयरिंग हो तो उसको बोलेंगे हम लोग ट्रिपल Covalent Bond. क्लियर है? तो नाइट्रोजन में ट्रिपल Covalent Bond होता है, ऑक्सीजन में डबल Covalent Bond होता है, और हाइड्रोजन में सिंगल Covalent Bond होता है। याद रहेगा। अब समझना है कि कोवेलेंट कंपाउंड क्या है। तो वह कंपाउंड जो Covalent Bond से बना हो, जो कोवेलेंट बॉन्ड से बना हो उसे हम लोग क्या कहेंगे, कोवेलेंट कंपाउंड कहेंगे। जैसे H C L, H two O, oxygen, nitrogen, hydrogen, ये सब क्या है, ये सब कोवेलेंट कंपाउंड है, ठीक है। और हाइड्रोजन में सिंगल Covalent Bond होता है, ऑक्सीजन में डबल, नाइट्रोजन में ट्रिपल। ओके, जैसे C C L four carbon tetrachloride, H N O three nitric acid, H two S O four sulphuric acid, इसके बीच में कौन सा बॉन्ड है, Covalent Bond है, ठीक है। ये सब कोवेलेंट कंपाउंड है, ठीक है। तो अगर कोवेलेंट कंपाउंड के एग्जाम्पल देने बोले तो ये सब आप लिख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब हम लोगों को थोड़ा सा जानना है लुईस डॉट स्ट्रक्चर। अब जाइए, इंपॉर्टेंट टॉपिक है लुईस डॉट स्ट्रक्चर या इलेक्ट्रॉन डॉट डायग्राम, ये आता है एग्जाम में, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ मैंने कंपाउंड लिया है, इसका डॉट डायग्राम या लुईस डॉट स्ट्रक्चर देखेंगे, ठीक है। लुईस ने दिया था इसलिए लुईस डॉट स्ट्रक्चर, ठीक है। तो सबसे पहले हाइड्रोजन, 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 हाइड्रोजन से मिलकर बनेगा, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, देखिए इसके लास्ट सेल में एक इलेक्ट्रॉन, इसके भी लास्ट सेल में एक, एक इलेक्ट्रॉन, तो ये एक ही सेल बनाता है। एक सेल में कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए, दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, ठीक है। यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग हो रहा है, ठीक है। ये हो गया लुईस डॉट डायग्राम या लुईस डॉट स्ट्रक्चर या इलेक्ट्रॉन डॉट डायग्राम हाइड्रोजन का। दूसरा O2, एक ऑक्सीजन, दूसरा ऑक्सीजन, एक दो इलेक्ट्रॉन, तीन चार। हम लोग डॉट से भी दिखा सकते हैं और हम लोग क्रॉस से भी दिखा सकते हैं, ठीक है। तो मैं डॉट से दिखा देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। लास्ट सेल में छः, छः इलेक्ट्रॉन, लास्ट सेल में छः इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पर इस तरह से ये हो गया ऑक्सीजन का डॉट डायग्राम, ठीक है। यहाँ पर सिंगल बॉन्ड हो रहा है, यहाँ पर क्या हो रहा है, डबल बॉन्ड हो रहा है। जब दो इलेक्ट्रॉन के शेयरिंग हो तो एक लाइन से जोड़ देना है, तो यहाँ पर चार इलेक्ट्रॉन के शेयरिंग हो रहा है तो इसको एक लाइन से जोड़ेंगे, इसको एक लाइन से जोड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर डबल बॉन्ड हो रहा है, यानी कि ये है डबल Covalent Bond और ये है single covalent bond. Nitrogen, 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 last cell में कितना इलेक्ट्रॉन, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर है सात, लास्ट सेल में पाँच इलेक्ट्रॉन, तो एक दो तीन, एक दो पाँच, एक दो तीन, एक दो पाँच, यहाँ पर देखिए पाँच, यहाँ पर देखिए पाँच। कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए इसको, तीन, तो तीन तीन का शेयरिंग होगा, यानी कि छः इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग होगा, तीन जोड़ा, थ्री पेयर इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग होगा। तो ये हो गया नाइट्रोजन का डॉट डायग्राम। तो ये जो नाइट्रोजन का डॉट डायग्राम है ये ज़्यादातर आता है नाइट्रोजन का, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर है ट्रिपल Covalent Bond, यानी कि इसमें ट्रिपल Covalent Bond होता है, ठीक है। चौथा नंबर सी एच फोर यानी मीथेन, तो ये C H H H H, carbon का लास्ट सेल में एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन का एक, इस हाइड्रोजन का एक, इस हाइड्रोजन का एक single bond, single bond, single bond, single bond, ठीक है। ये हो गया हाइड्रोजन का डॉट डायग्राम, पाँच नंबर, सॉरी हाइड्रोजन नहीं मीथेन का, इसको क्या बोलेंगे, मीथेन। तो मीथेन का सी एच फोर का लुईस डॉट स्ट्रक्चर या डॉट डायग्राम, ठीक है। इसके बाद कार्बन टेट्राक्लोराइड, तो कार्बन एक है और क्लोरीन चार है, carbon chlorine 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 chlorine. Chlorine के लास्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? लास्ट सेल में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। कितने? सात। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात। कार्बन के लास्ट सेल में एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन, चार electron, single bond, single bond, तो टेढ़ा हो गया, सीधे होना चाहिए, single bond, single bond, single bond, ये हो गया आ, कार्बन टेट्राक्लोराइड का डॉट डायग्राम, ठीक है। इसके बाद एच टू ओ का, एच टू ओ का भी एग्जाम में आता है, तो एच टू ओ का ना दो हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन और बीच में ले लेंगे ऑक्सीजन, ये हो गया हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के लास्ट सेल में एक इलेक्ट्रॉन, इसके लास्ट सेल में एक इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन का लास्ट सेल में छः इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार पाँच छः, ये हो गया, देखिए सिंगल बॉन्ड बनाना है, ठीक है। तो ये हो गया एच टू ओ का, यानी कि ये कितना नंबर, छः नंबर, ये हो गया एच टू ओ का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर या डॉट डायग्राम, ठीक है। इसके बाद और एक बना देता हूँ एन एच थ्री अमोनिया का, ठीक है। तो नाइट्रोजन एक है, हाइड्रोजन कितना तीन, नाइट्रोजन के लास्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन, नाइट्रोजन के लास्ट सेल में पाँच इलेक्-, पाँच इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार पाँच, एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के लास्ट सेल में एक इलेक्ट्रॉन, इसका भी एक, इसका भी एक, तो ये हो गया अमोनिया का डॉट डायग्राम यानी कि एन एच थ्री का। तो इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, डॉट डायग्राम या लुईस डॉट स्ट्रक्चर किसी का भी हम लोग बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को सात जो है लुईस डॉट स्ट्रक्चर दिखाया, स्क्रीन पे आप लोग देख लीजिए, बहुत सारे यहाँ पर बना हुआ है। इस तरह से, इस तरीके से भी आप बना सकते हैं, या फिर लास्ट वाला स्टेज को देखिए, इस तरीके से भी आप बना सकते हैं, ठीक है। तो एग्जाम में लुईस डॉट डायग्राम या डॉट स्ट्रक्चर आता है। अच्छा, अब हम लोगों को जानना है कोवेलेंट कंपाउंड के प्रॉपर्टीज क्या क्या है, प्रॉपर्टीज ऑफ कोवेलेंट कंपाउंड। तो देखिए कोवेलेंट कंपाउंड जो है, कोवेलेंट कंपाउंड में आयंस नहीं होते हैं, तो आयंस नहीं होते हैं, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर नहीं होता, इसलिए आयंस नहीं होते हैं। तो आयंस नहीं होते तो इसका मतलब strong electrostatic force of attraction नहीं होता है, इसका मतलब स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक नहीं होते तो इसका मतलब जुड़ के आपस में चिपके नहीं रहेंगे, इसका मतलब दूर दूर रहेंगे। तो इसका मतलब दूर दूर रहेंगे तो इसका मतलब क्या होंगे, इसका मतलब गैस फॉर्म में या गैसेस स्टेट में मिलेंगे जनरली। तो जो कोवेलेंट कंपाउंड है उसमें आयंस नहीं होते हैं, यानी कि मॉलिक्यूल से बना होता है, तो इसका मतलब स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स नहीं होंगे, इसका मतलब चिपके नहीं रहेंगे, सॉलिड स्टेट में नहीं पाए जाएंगे कंपाउंड, गैसेस या लिक्विड कभी-कभी सॉलिड स्टेट में भी मिल सकते हैं, ठीक है। तो जो आयोनिक कंपाउंड, जो कोवेलेंट कंपाउंड है उसके पहली प्रॉपर्टी क्या हम लोग बोल सकते हैं कि वीक, उसके, आ, एटम के बीच में वीक वंडर वॉल फोर्स होते हैं, या फिर इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन जो है कम होता है, कमजोर होता है। इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो होते हैं वो intermolecular force of, force of attraction जो होता है वो कम होता है, वीक होता है, ठीक है। वीक वंडर वॉल फोर्स का मतलब क्या होता है, इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। तो कोवेलेंट कंपाउंड के जो एटम होंगे उसके बीच में इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होता है, कम होते हैं, ठीक है। दूसरा क्या कि गैस स्टेट में मिलते हैं और लिक्विड स्टेट में और कभी-कभी सॉलिड स्टेट में भी मिलते हैं। तो जनरली कोवेलेंट कंपाउंड गैसेस स्टेट में मिलेंगे या लिक्विड स्टेट में मिलेंगे या फिर कभी सॉलिड, तीनों स्टेट में मिलते हैं, ठीक है। कोवेलेंट कंपाउंड, कोवेलेंट कंपाउंड जो है वो बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं जनरली, यानी कोवेलेंट कंपाउंड से करंट पास नहीं होगा, ठीक है। अच्छा, सॉल्युबिलिटी की अगर बात करें तो कोवेलेंट कंपाउंड जो है जनरली इनसॉल्युबल इन वाटर होता है। इनसॉल्युबल क्या होता है, इनसॉल्युबल इन वाटर, वाटर में इनसॉल्युबल होता है, ठीक है। देखिए कोवेलेंट कंपाउंड कुछ पोलर होता है, कुछ नॉन पोलर होता है। नॉन पोलर का मतलब उससे करंट का पा-, आ, उसके पिघली हुई हालत से, एक्वस सॉल्यूशन से बिजली का बहाव, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होगा। और दूसरा क्या कि नॉन पोलर जो कोवेलेंट कंपाउंड होंगे वो वाटर में इनसॉल्युबल होगा, यानी कि वाटर में सॉल्युबल नहीं होगा, ठीक है। यानी कि कोवेलेंट कंपाउंड दो तरह के होंगे, पोलर और नॉन पोलर। जो नॉन पोलर होंगे उससे इलेक्ट्रिसिटी पास यानी करंट पास नहीं होंगे, यानी इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं कर सकता है, और इनसॉल्युबल इन वाटर होंगे, वाटर में सॉल्युबल नहीं होंगे, ठीक है। पोलर वाला होंगे, पोलर वाला वाटर में सॉल्युबल होंगे और इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी को भी कंडक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो जनरली कोवेलेंट कंपाउंड वाटर में इनसॉल्युबल है, लेकिन जो पोलर होता है, पोलर कोवेलेंट कंपाउंड, वो सॉल्युबल होता है वाटर में और उससे करंट भी पास होगा, ठीक है। और जो नॉन पोलर होगा वो इनसॉल्युबल होंगे वाटर में और उससे करंट पास नहीं होंगे, ठीक है। और कोवेलेंट कंपाउंड के जो मेल्टिंग पॉइंट है और बॉइलिंग पॉइंट है वो बहुत ही लो होता है। क्यों? क्योंकि इसके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ही वीक होता है, ठीक है। यानी कि आयंस नहीं होते, जिसकी वजह से force, intermolecular force of attraction बहुत ही वीक होता है, इसी वजह से इसका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट बहुत ही लो होता है, ठीक है। और अगर कोवेलेंट कंपाउंड लिक्विड स्टेट में होंगे ना, लिक्विड में, तो वो वोलेटाइल होंगे, ठीक है, वोलेटाइल। तो मैंने आप लोगों को बोला कि पोलर कोवेलेंट कंपाउंड वाटर में सॉल्युबल होंगे और इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। इससे इलेक्ट्रिसिटी क्या होंगे, कंडक्ट होंगे, ठीक है। और पो-, पोलर कोवेलेंट कंपाउंड के एग्जांपल हो जाएंगे S C L, C H C L three. Non polar covalent compound के example non polar covalent compound. Non polar covalent compound के एग्जांपल क्या हो जाएगा, कार्बन टेट्राक्लोराइड, इसके बाद बेंजीन, ठीक है। नॉन पोलर कोवेलेंट कंपाउंड से बिजली का बहाव नहीं होगा, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं कर सकता है, ये इनसॉल्युबल इन वाटर है और ये इससे बिजली का बहाव होगा, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकता है, वाटर में सॉल्युबल है, ठीक है। अगर पूछा जाए एक्वस एच सी एल से क्या बिजली का बहाव होगा, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर सकेगा? यस करेगा, एक्वस एच सी एल करेगा। तो अगर एग्जाम में पूछे कि एक ऐसे कोवेलेंट कंपाउंड का नाम बताओ जिससे करंट पास होगा, तो एच सी एल होगा, और लिखना होगा aqueous H C L, aqueous H C L, सिर्फ एच सी एल लिखने से नहीं चलेगा, एक्वस एच सी एल बोलना होगा, ठीक है। तो एक्वस एच सी एल से करंट का बहाव होगा, ये एक कोवेलेंट कंपाउंड है, याद रहेंगे, एक कोवेलेंट कंपाउंड है और इससे करंट का बहाव, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट ये कर सकता है, बस एक्वस स्टेट में होना पड़ेगा। अब आइए हम लोग जानेंगे कि आयोनिक कंपाउंड और कोवेलेंट कंपाउंड के बीच में क्या डिफरेंस है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बार बार आता है। तो देखिए आयोनिक कंपाउंड ये इलेक्ट्रोलाइट होते हैं। आप बोलेंगे सर इलेक्ट्रोलाइट फिर क्या है? इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रोलाइट वह केमिकल है जिसके मोल्टन स्टेट से करंट पास कराने से अपने कंपोनेंट्स में टूट जाता है कंप्लीटली। ओके, जैसे NaCl, इसका अगर मोल्टन स्टेट से करंट पास कराएंगे तो ये Na plus और Cl minus में टूट जाएगा, यानी अपने आयंस में टूट जाएगा। ओके, उसको हम कहेंगे इलेक्ट्रोलाइट। ठीक है, तो आयोनिक कंपाउंड इलेक्ट्रोलाइट होते हैं और ये इलेक्ट्रोलाइट नहीं होते हैं, इलेक्ट्रोलाइट नहीं होते हैं। ठीक है, दूसरा आयोनिक कंपाउंड के जो बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट है वो वेरी हाई होता है। Boiling point and melting point very high होते हैं। ठीक है, और इसके बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट वेरी लो होते हैं। ठीक है, इसके बाद आयोनिक कंपाउंड, कंपाउंड जो है जनरली वाटर में, वाटर में क्या है, सॉल्युबल है। वाटर में क्या होता है, सॉल्युबल होता है। ठीक है, और ये वाटर में इनसॉल्युबल होता है, वाटर में इनसॉल्युबल है। ठीक है, इनसॉल्युबल। ठीक है, इसके बाद एक फर्क और भी बोल देता हूं मैं आप लोगों को कि आयोनिक कंपाउंड में जो केमिकल रिएक्शन के जो स्पीड है बहुत ही तेज होते हैं, स्पीड, ठीक है, फास्ट होते हैं। केमिकल रिएक्शन के स्पीड, स्पीड फास्ट होते हैं, फास्ट, ठीक है, इसमें स्लो। ओके, और भी एक डिफरेंस लिख सकते हैं, आयोनिक कंपाउंड सॉलिड स्टेट में होते हैं, सॉलिड, और ये जनरली, ये जनरली सॉलिड स्टेट में होता है, और ये गैसियस, लिक्विड और कभी-कभी सॉलिड स्टेट में भी मिलते हैं कुछ-कुछ, तो ये तीनों स्टेट में होता है। ठीक है, तो आप लोग आयोनिक कंपाउंड और कोवेलेंट कंपाउंड के बीच में डिफरेंस को अच्छे से याद कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपके रिक्वेस्ट के अकॉर्डिंग chemicalbonding पे वीडियो मैंने बना दिया और आप लोगों ने देख भी लिया। ओके, अब नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए, कौन से चैप्टर पे चाहिए, आप लोग हमें फटाफट से कमेंट में बताइए। Thank you so much, wish you all the best.